हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है Blackmagic capture and playback card का ड्राइवर कैसे डाउनलोड करते हैं, कैसे इंस्टॉल करते हैं विंडो 10 के अंदर, वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, सबसे पहले कैप्चर एंड प्लेबैक कार्ड को आपको कनेक्ट कर लेना है सिस्टम के अंदर। यदि एक्सटर्नल है तो आपको कनेक्ट कर लेना है, यदि इंटरनल है तो आपको क्या करना है, मदरबोर्ड पे कार्ड को आपको सेट कर लेना है। सेट करने के बाद आपको क्या करना है, उस सिस्टम के अंदर कोई भी ब्राउजर आपको ओपन कर लेना है। ब्राउजर ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे टाइप कर देना है ब्लैक मैजिक। ब्लैक मैजिक इस तरह से टाइप कर दीजिएगा। इसके बाद आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ब्लैक मैजिक का ऑफिशियली वेबसाइट ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सपोर्ट दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ये पेज ओपन हो जाएगा। बाकी इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, या तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके इस लिंक को कॉपी कर लीजिएगा, अपने ब्राउजर के यूआरएल में पेस्ट कीजिएगा, इंटर कीजिएगा तो भी डायरेक्टली ये पेज ओपन हो जाएगा। ये पेज ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे कैप्चर एंड प्लेबैक दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करते हैं यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड में दिख जाएगा लेटेस्ट डाउनलोड। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे जो भी टॉप पे होगा उसको आपको डाउनलोड कर लेना है। वही लेटेस्ट वर्जन होता है, हमेशा आप कोशिश कीजिएगा जब भी आप डाउनलोड कर रहे हैं तो लेटेस्ट वर्जन आप डाउनलोड करके इंस्टॉल करना है। आज के डेट में यही लेटेस्ट वर्जन है डेस्कटॉप वीडियो 12.0, तो आपको यही डाउनलोड करके इंस्टॉल करके दिखाऊंगा। अब आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा, आपको मैक में करना है तो यहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा, लाइनक्स में करना है तो यहाँ से कर लीजिएगा। इस वीडियो में मैं आपको विंडो के बारे में बता रहा हूँ, इसलिए मैं क्या कर रहा हूँ, विंडो का EXE download करने के लिए यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब यदि आप अपने कार्ड का डिटेल यहाँ डालना चाहते हैं तो यहाँ पे सारे फॉर्म फिलअप कर लीजिएगा। उसके बाद रजिस्टर एंड डाउनलोड दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है। यदि आप बिना रजिस्टर के डाउनलोड करना चाहते हैं फिर भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे डाउनलोड ओनली दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा और ऑटोमेटिक डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। यदि आपके केस में ऑटोमेटिक डाउनलोड स्टार्ट नहीं होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है। ये टोटल 253 MB का फाइल है, तो आपको क्या करना है, इसको डाउनलोड कर लेना है। चलिए डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको आगे का प्रोसेस बताता हूँ। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, उस फोल्डर के अंदर जाना है जहां आपने इसको सेव किया है, वहां पे आपको इस तरह से जिप फाइल दिख जाएगा। अब आपको क्या करना है, इसको अनजिप कर लेना है। अनजिप करने के लिए आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक कर देना है। राइट क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब या तो एक्सट्रैक्ट ऑल कर सकते हैं या नहीं तो आप सेवन जिप या कोई भी एक्सट्रैक्ट सॉफ्टवेयर आपने इंस्टॉल कर रखा है, विनरा कर रखा है तो विनरा से भी कर सकते हैं, सेवन जिप कर रखा है तो आप सेवन जिप से भी कर सकते हैं। आप अपने हिसाब से इसको एक्सट्रैक्ट कर लीजिएगा। चलिए मैं इसको एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ।
एक्सट्रैक्ट करते हैं आपके केस में भी इस तरह से फोल्डर आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे EXE दिखेगा, इसी से हम इसको इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, इसके ऊपर या तो आप डबल क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं या नहीं तो आप इसके ऊपर राइट क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं। दोनों चीज में से कोई एक चीज आप कर लीजिएगा। करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे टिक मार्क कर देना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। इंस्टॉल पे क्लिक करते हैं इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे कुछ नहीं करना है, बस आपको कुछ सेकंड वेट वेट करना है। इंस्टॉल होने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे फिनिश पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ये विंडो आ जाएगा। अब आपको बोलेगा इसको रीस्टार्ट करने के लिए, तो आपको क्या करना है, इसको यस पे क्लिक करके रीस्टार्ट कर लेना है। चलिए मैं अपने केस में यस पे क्लिक करके रीस्टार्ट कर लेता हूँ। रीस्टार्ट होने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में फर्मवेयर अपडेट के लिए पूछता है तो आपको क्या करना है, फर्मवेयर अपडेट कर लेना है। लेकिन अपडेट करने से पहले आप एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जिस भी लैपटॉप या पीसी के अंदर आप इंस्टॉल कर रहे हैं उसको आप बैकअप पे जरूर रख लीजिएगा, क्योंकि फर्मवेयर अपडेट के दौरान लाइट नहीं कट होना चाहिए। यदि मान लीजिए आप फर्मवेयर अपडेट करते हैं और लाइट बंद हो गया तो आपका कार्ड डेड हो जाएगा। इसीलिए आपको फर्मवेयर अपडेट करने से पहले उस सिस्टम और लैपटॉप को बैकअप पे रखना है, इसके बाद ही आप फर्मवेयर अपडेट कीजिएगा। अब आपको चेक कर लेना है, यहाँ पे this PC दिखेगा, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद मैनेजर पे जाना है। मैनेज पे जाने के बाद यहाँ पे आपको डिवाइस मैनेज के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो आ जाएगा। अब आपको यहाँ पे ऑडियो पे क्लिक कर लेना है। ऑडियो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा, देख रहे हैं ब्लैक मैजिक कैप्चर कार्ड का ड्राइवर इंस्टॉल हो चुका है, यहाँ पे आपको दिखा दे देगा। चलिए मैं इसको क्लोज करके कंट्रोल पैनल ओपन करके भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे कंट्रोल पैनल ओपन कीजिएगा तो यहाँ पे आपको ब्लैक मैजिक दिख जाएगा, या तो आप यहाँ पे क्लिक करके ओपन कर लीजिएगा तो इस तरह से ओपन हो जाएगा, या नहीं तो आप सर्च बार में जाकर यहाँ से सर्च करके भी ओपन कर सकते हैं। दोनों में से आप कहीं से भी क्लिक करके ओपन कर लीजिएगा। यहाँ से आपको ब्लैक मैजिक कैप्चर कार्ड दिख जाएगा, जितना आपने कनेक्ट किया होगा वो सारा यहाँ पे आपको दिख जाएगा। अब आप यहाँ पे सेटिंग करना चाहते हैं तो आप अपने हिसाब से जो भी कार्ड होगा उसके हिसाब से यहाँ पे आप सेटिंग कर सकते हैं। इस तरह से आप इस ड्राइवर को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। यही आज का हमारा टॉपिक था, आपको करके दिखा दिया। और प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.